यमुना हमेशा भगवान से दूसरों की खुशी के लिए प्रार्थना किया करती थी, लेकिन भगवान ने उसके ही जीवन में दुखी दुख भर दिए थे। यमुना ने हार नहीं मानी और nag panchami की पूजा करके नाग देवता को खुश किया। नाग देवता ने यमुना के जीवन के सारे दुख दूर कर दिए। यमुना के माता पिता बहुत गरीब थे। उन्होंने यमुना की शादी मनोहर से कर दी थी। मनोहर अपनी सौतेली माँ और सौतेले भाई के साथ रहता था। मनोहर के पिता का देहांत हो चुका था। शादी होते ही मनोहर की सौतेली माँ और सौतेले भाई ने मनोहर और यमुना को घर से निकाल दिया।
मनोहर अपनी बीवी को लेकर यहाँ से चला जा, हम तुम दोनों का खर्चा नहीं उठा सकते। मुचकुन, मैं तुम्हारा बड़ा भाई हूँ और अपने पिता का बड़ा बेटा भी। तुम मुझे और अपनी भाभी को इस घर से नहीं निकाल सकते।
कान खोलकर सुन लो, हमने तुम लोगों का ज़िंदगी भर का ठेका नहीं ले रखा है। ये घर मैंने मुचकुन के नाम कर दिया है। अब वही तय करेगा कि इस घर में कौन रहेगा और कौन नहीं। दरअसल मनोहर के पिता ने मरने से पहले अपनी सारी जायदाद सुलेखा के नाम कर दी थी, जिसके बाद सुलेखा ने सारी जायदाद अपने बेटे मुचकुन के नाम कर दी और मनोहर को बेदखल कर दिया। मनोहर और यमुना के पास अब न रहने के लिए कोई ठिकाना था और न जीवन गुजारने के लिए कोई काम। मनोहर घर के बाहर खड़ा होकर अपने पिता की आखिरी निशानी को निहार रहा था। चलिए जी, हमें अब यहाँ से चलना चाहिए।
लेकिन हम लोग कहाँ जाएँगे यमुना? मुझे माफ़ कर देना, शादी होते ही तुम्हें बेघर होना पड़ा। मेरे कारण तुम्हारी ज़िंदगी भी अंधकारमय हो गई।
ऐसा कुछ नहीं है, आप चिंता मत कीजिए, नाग देवता हमारी मदद ज़रूर करेंगे। देखना, एक दिन सब कुछ ठीक हो जाएगा।
नाग देवता,
हाँ, नाग देवता बड़े दयालु हैं। जो भी सच्चे मन से उनकी पूजा करता है, वे उसकी मदद ज़रूर करते हैं। यमुना बचपन से ही नाग देवता की भक्त थी। गाँव में नाग देवता का एक प्राचीन मंदिर था। वो रोज वहाँ जाती और नाग देवता की पूजा किया करती। उस दिन भी यमुना मनोहर को नाग देवता के उसी प्राचीन मंदिर में ले गई।
तुम मुझे यहाँ क्यों लेकर आई हो?
हम दोनों नाग देवता की शरण में आ गए हैं। आज रात हम इनके चरणों में गुजारेंगे। कल सुबह देखेंगे कि कहाँ जाना है और क्या करना है।
ठीक है।
मनोहर और यमुना उस रात नाग देवता के मंदिर में सीढ़ियों के पास सो जाते हैं। सुबह जब दोनों की नींद खुलती है तो पुजारी की नज़र दोनों पर पड़ती है।
अरे तुम तो यमुना हो ना? तुम रोज नाग देवता की पूजा करने आती हो, लेकिन आज तुम शादी के जोड़े में आई हो। लगता है तुम्हारी शादी हो गई है। अच्छा तो तुम अपने पति के साथ नाग देवता का आशीर्वाद लेने आई हो।
हाँ पंडित जी, हम दोनों नाग देवता का आशीर्वाद लेने आए हैं और हमारे भविष्य के लिए मार्गदर्शन भी।
भविष्य के लिए मार्गदर्शन मैं कुछ समझा नहीं।
यमुना ने पुजारी जी को सारी बात बताई।
हम्म तो ये बात है।
देखो यमुना, मंदिर की देखभाल के लिए मुझे एक आदमी की जरूरत तो है। मंदिर में चांदी के नाग देवता होने के कारण मुझे इनकी विशेष सुरक्षा करनी होती है और तुम नाग देवता की भक्त भी हो। अगर तुम इस मंदिर की देखभाल और सुरक्षा का काम करोगी तो नाग देवता खुश हो जाएंगे। तुम दोनों यहीं रहकर मंदिर की साफ सफाई और देखभाल का काम करो। जो चढ़ावा आएगा उसमें से तुम दोनों के गुजारे लायक पैसे तुम्हें मिल जाएंगे।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद पंडित जी। मंदिर के बगल में एक छोटा सा कमरा था जो मंदिर के सेवक के लिए बनाया गया था। यमुना अपने पति मनोहर के साथ वहीं रहने लगी। दोनों पति पत्नी मंदिर की साफ सफाई और देखभाल का काम करने लगे। इस तरह उनका जीवन चलने लगा। इधर जब मुचकुन और सुलेखा को इस बात का पता चला तो वे जल भुन गए। उन दोनों भिखारियों को नाग देवता के मंदिर में जगह मिल गई।
हाँ माँ, मैंने सुना है कि यमुना नाग देवता की बहुत बड़ी भक्त है और वो हर nag panchami के दिन नाग देवता की पूजा करती है।
ये सुनकर सुलेखा जोर जोर से हंसने लगती है और कहती है, <laughs> ये तो और भी अच्छा है, nag panchami आने ही वाली है। इस nag panchami के दिन यमुना को उसकी नाग भक्ति का बहुत बड़ा उपहार मिलने वाला है।
उपहार? कैसा उपहार माँ?
सुलेखा मुचकुन के कान में कुछ कहती है।
मान गए माँ, तुम्हारा आइडिया तो कमाल का है, एक तीर से दो निशाने।
हाँ, और इस तरह से मैं अपने सौतन के बेटे को हमेशा के लिए उसकी माँ के पास भेज दूंगी। सुलेखा और मुचकुन मनोहर से बहुत नफरत करते थे। उन दोनों ने मनोहर और यमुना को मारने के लिए बहुत ही गहरी साजिश रची थी, लेकिन इससे ठीक अलग मनोहर अपनी सौतेली माँ और सौतेले भाई से बहुत प्यार करता था। धीरे धीरे दिन बीत रहे थे और nag panchami का त्योहार नजदीक आ रहा था। जैसे जैसे nag panchami का त्योहार नजदीक आ रहा था, यमुना के चेहरे पर खुशी साफ दिखाई पड़ रही थी। वो हर रोज सुबह नाग देवता की पूजा करती और एक ही प्रार्थना करती, हे नाग देवता, इस संसार में रहने वाले सभी प्राणियों की रक्षा कीजिए और सबको खुश रखिए। अब मनोहर भी नाग देवता की पूजा करने लगा था। nag panchami का दिन आ गया था। मनोहर, जल्दी उठिए, सुबह के पांच बज गए हैं। आज nag panchami है, हमें मंदिर की साफ सफाई करके सजाना है।
हाँ यमुना, चलो जल्दी मंदिर की सफाई करते हैं। अच्छा किया तुमने उठा दिया, नहीं तो आज देर हो जाती।
दोनों पति पत्नी कमरे से जैसे ही बाहर निकले, सामने सुलेखा खड़ी थी।
अरे माँ, आप यहाँ? क्या बात है, सब ठीक तो है ना?
मनोहर को देखते ही सुलेखा रोने का नाटक करने लगी।
क्या बात है माँ?
सुलेखा रोते हुए बोलती है, बेटा, तेरे भाई को कुछ गुंडे उठाकर ले गए हैं और दस लाख रुपए मांग रहे हैं।
क्या? कौन है वो लोग? वो मुचकुन को कहाँ लेकर गए हैं?
वो लोग तेरे भाई को गांव के पीछे वाले खंडहर में ले गए हैं। जल्दी कुछ कर बेटा, मुचकुन की जान खतरे में है। <laughs> गांव के पीछे एक बहुत पुराना खंडहर था जो ना जाने कब से उसी हालत में वहां खड़ा था। वहां कोई भी नहीं जाता था। कहा जाता था कि वहां सांपों का बसेरा है। खंडहर का नाम सुनते ही यमुना ने अपने आप से कहा, आज nag panchami है। अगर मैंने सच्चे मन से नाग देवता की भक्ति की है तो वही मेरे पति की रक्षा करेंगे। आप खंडहर में जाकर मुचकुन को बचा लीजिए।
हाँ यमुना, मैं जाता हूँ, तुम मंदिर का ध्यान रखना।
मनोहर खंडहर की तरफ चला जाता है। उसके जाते ही मुचकुन वहां आ जाता है। मुचकुन, तुम यहाँ हो? इसका मतलब माँ जी ने ये सब झूठ कहा? सुलेखा और मुचकुन दोनों जोर जोर से हंसने लगते हैं। उसके बाद दोनों यमुना को पकड़कर उसके हाथ पैर बांध देते हैं और मुंह में पट्टी बांध देते हैं। फिर दोनों उसके सामने ही मंदिर से चांदी के नाग देवता की चोरी करते हैं और वहां से चले जाते हैं। जाने से पहले दोनों यमुना को मंदिर के पास वाली नदी में फेंक देते हैं। चलो, दोनों से छुटकारा मिला।
हाँ, और गांव वालों को बता देंगे कि दोनों चोर थे, दोनों ने ही चांदी के नाग देवता को चुरा लिया और गांव छोड़कर भाग गए।
लेकिन सुलेखा और मुचकुन की ये योजना सफल नहीं होने वाली थी, क्योंकि यमुना के सिर पर नाग देवता का हाथ था। इधर जब मनोहर खंडहर में पहुंचा तो वहां कोई भी नहीं था। खंडहर में सिर्फ सांप ही सांप थे। मनोहर मुचकुन को आवाजें लगाने लगा।
मुचकुन, मुचकुन,
उसने पूरा खंडहर देख लिया, लेकिन मुचकुन तो वहां था ही नहीं। मनोहर वहां से जाने लगा, तभी एक सांप उसके सामने फन फैलाकर उसका रास्ता रोककर खड़ा हो गया।
हे नाग देवता, मुझे जाने दीजिए, मेरे भाई की जान खतरे में है, मुझे उसे ढूंढना होगा।
लेकिन वो सांप वहां से नहीं गया और वो एक इंसान रूप में आ गया।
मनोहर, मैं एक इच्छाधारी नाग हूं। तुम्हारे सौतेले भाई और सौतेली मां ने तुम्हें और यमुना को रास्ते से हटाने के लिए ये योजना बनाई थी ताकि तुम यहां आओ और कोई सांप तुम्हें डस ले। लेकिन हमें सब पता है, तुम्हारे भाई और मां ने यमुना को मंदिर के पास वाली नदी में फेंक दिया है और मंदिर से चांदी के नाग देवता की भी चोरी कर ली है। जल्दी से जाकर यमुना की जान बचा लो।
इतना सुनते ही मनोहर वहां से दौड़ा दौड़ा नदी की ओर भागा।
यमुना, यमुना, मैं आ रहा हूं यमुना, तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगा।
भागा भागा मनोहर नदी के पास आया और नदी में छलांग लगा दी। काफी ढूंढने के बाद भी उसे यमुना नहीं मिली। मनोहर फूट फूट कर रोने लगा, तभी उसे यमुना की आवाज सुनाई दी। मनोहर, मैं यहाँ हूँ, थोड़ा और नीचे आओ। मनोहर पानी के और अंदर तक जाता है। वहां उसने देखा कि यमुना जीवित थी और कुछ सांप उसके चारों ओर पहरा देकर उसकी रक्षा कर रहे थे।
यमुना, तुम ठीक हो?
हाँ, इन सभी नागों ने मेरा बंधन खोलकर मुझे आजाद करा दिया। अब हमें जल्दी मंदिर जाना होगा। माजी और मुचकुन ने नाग देवता की चोरी कर ली है। दोनों तैर कर पानी से बाहर आ गए और गांव की तरफ गए। जब वे नाग देवता के मंदिर पहुंचे तो देखा कि मंदिर के बाहर भीड़ लगी हुई है। सुलेखा और मुचकुन ने जब यमुना और मनोहर को देखा तो चौंक पड़े।
आ गए दोनों, इन्हीं दोनों ने चांदी के नाग देवता की चोरी की है। पकड़ो इन्हें, अरे मारो इन्हें।
गांव वाले कहने लगे।
ये दोनों तो नाग देवता के बड़े भक्त बनते थे, भक्ति की आड़ में चोरी कर ली, इन्हें शर्म नहीं आई।
गांव वाले यमुना और मनोहर को मारने के लिए आगे बढ़े, तभी वहां पर एक बहुत बड़ा सा सात फनों वाला नाग प्रकट हुआ। नाग ने कहा,
रुक जाओ। नाग देवता की चोरी इन दोनों ने नहीं की, बल्कि मुचकुन और सुलेखा ने की है। चांदी के नाग देवता इनके घर पर हैं।
गांव वाले उसी समय मुचकुन और सुलेखा के घर गए तो वहां चांदी के नाग देवता मिल गए। इधर यमुना और मनोहर ने नाग देवता का धन्यवाद किया। नाग देवता, हमारी रक्षा करने आप स्वयं आ गए, आपका बहुत बहुत धन्यवाद प्रभु।
यमुना, तुम मेरी सबसे प्रिय भक्त हो, इसलिए तुम्हारी रक्षा करना तो मेरा धर्म है।
इतना कहकर नाग देवता वहां से गायब हो गए। उनके जाते ही उस जगह पर ढेर सारे सोने चांदी से भरा हुआ एक कलश दिखाई पड़ता है, जिसे यमुना और मनोहर नाग देवता का उपहार समझ कर ले लेते हैं। इधर गांव वालों ने मार मार कर सुलेखा और मुचकुन को गांव से बाहर खदेड़ दिया। यमुना और मनोहर ने मंदिर में चांदी के नाग देवता की स्थापना की और धूमधाम से nag panchami का त्योहार मनाया। गरीब की दुर्गा भक्ति। जय अम्बे गौरी, मैया जय श्यामा गौरी, तुमको निश दिन ध्यावत हरि ब्रह्मा शिव जी, ओम जय अम्बे गौरी। अरे भोला रुक बेटा, ले ये माता रानी का प्रसाद खा के जा, ले हाथ आगे कर।
ओहो माँ, पहले ही देर हो रही है, लाओ जल्दी।
जल्दी का काम शैतान का होता है बेटा, आराम से जा। आराम से तो बस आप ही रह सकती हो माँ जी, ये आराम से बैठ गए तो घर कैसे चलेगा। जाओ जी जल्दी जाओ आप, माँ जी के पास तो कोई काम है नहीं, सारा दिन माता रानी के सामने घंटी बजाने के सिवाय। भोला अपने खेत के लिए निकल जाता है। ना तो उसने मीना को उसके व्यवहार के लिए टोका और ना ही मंगला उसे कुछ कह सकी। दरअसल मंगला की बहू मीना बहुत ही तेज तर्रार थी, साथ ही लालची और मतलबी भी। वो मंगला से कभी भी सीधे मुंह बात नहीं करती थी। भोला भी उसी के रंग में रंग चुका था। दूसरी तरफ मंगला सारा दिन बस माँ दुर्गा की भक्ति में ही लीन रहती थी। उसे दुनियादारी से कोई मतलब ही नहीं था, ना उसे मीना से कोई उम्मीद थी और ना ही भोला से। उसे तो बस अपनी माता रानी का साथ ही चाहिए था जो उसके पास था।
माते, ये मंगला आपकी परम भक्त है, लेकिन इसकी ये बहू इसे कितना प्रताड़ित करती है। ना तो उसे ठीक से खाने को देती है और ना ही पहनने को। इसका बेटा भी इसकी परवाह नहीं करता। माते, आपको नहीं लगता कि मंगला को आपकी मदद की आवश्यकता है?
शेरा, आवश्यकता तो हर मनुष्य को हर समय होती है, लेकिन उसे पूरा कैसे करना है ये तो मनुष्य के अपने हाथ में ही होता है। विधि के विधान में सभी का भाग्य लिखित है, थोड़ा धीरज रखो। जैसे मंगला के मन में माँ दुर्गा बसी हुई थी, ठीक वैसे ही माँ दुर्गा भी मंगला से बहुत प्रेम करती थी। लेकिन फिर भी अभी मंगला को बहुत कुछ सहना था। मीना बेटी, कल से नवरात्रि शुरू हो रहे हैं, तो माता रानी की पूजा का सामान चाहिए था और मेरे व्रत भी होंगे तो। माँ जी देखिए, आपको व्रत रखने हैं तो शौक से रखिए, लेकिन एक बात साफ साफ सुन लीजिए, आपके लिए फल मेवा और ये पूजा का इतना महंगा सामान लाने के लिए पैसे नहीं है हमारे पास। सब कुछ तो आपके सामने ही है, पता नहीं फिर भी आपको कुछ दिखता क्यों नहीं। ले दे के एक खेती तो है हमारे पास, बड़ी मुश्किल से इस बार चने की फसल कुछ ठीक ठाक हुई है, वो भी अभी पूरी तरह से तैयार नहीं है। अब आप ही बताइए कि पहले घर के जरूरी खर्च देखें या आपके ये सब नाटक। इतना कहकर मीना वहां से चली गई। मंगला ने बड़ी उम्मीद भरी नजरों से भोला की तरफ देखा, लेकिन भोला ने भी उसकी उम्मीदों को पल भर में तोड़ दिया।
माँ, मीना ठीक ही तो कह रही है। वैसे भी तुम्हारा हर दिन तो माता रानी के नाम से ही शुरू होता है और उन्हीं के नाम के साथ खत्म भी होता है, तो फिर ये नवरात्रि पर व्रत रखने से क्या खास हो जाएगा? खामखा तुम्हारी तबीयत बिगड़ जाएगी और फिर डॉक्टर की फीस और दवाइयों पर फालतू खर्च, ये सब बड़ा भारी पड़ जाएगा माँ।
मंगला फिर कुछ न कह सकी, लेकिन वो उदास जरूर थी। उसने तो सोचा था कि इस नवरात्रि पर वो माता रानी का नया मंदिर बनवाएगी, लेकिन यहां तो पूजा का सामान ही नहीं आ पा रहा था। वो उदास होकर माता रानी के सामने गई और हाथ जोड़कर बोली, माँ, मेरे बच्चों को क्षमा करना, ये नादान है, पर मैं जानती हूं कि आप अपने इस भक्त की मदद जरूर करेंगी। इतना कहकर मंगला रोने लगी। दूसरी तरफ मीना के दिमाग में नई खिचड़ी पकने लगी थी। सुनो जी, मैं क्या बोल रही थी, अपने खेत की फसल बस तैयार ही होने वाली है, तो किसी को तो उसकी रखवाली करनी ही होगी।
हाँ, तो मैं रहता तो हूं सारा दिन खेत में।
देखा, भूल गए ना, कल हम दोनों को मेरे मायके चलना है पूरे एक हफ्ते के लिए। मेरे इकलौते भाई की शादी है, तो जब आप यहाँ नहीं रहेंगे तो खेत का ख्याल कौन रखेगा?
आ, हाँ, ये तो मुश्किल हो गई। ऐसा करते हैं, तुम अकेली चली जाओ शादी में, मैं रुक जाता हूं यहीं।
अरे ना ना, आप नहीं चलोगे तो अच्छा लगेगा क्या? और वैसे भी मैंने शादी के लिए सारी तैयारियां कर ली हैं। आपके लिए और अपने लिए नए कपड़े भी खरीद लिए हैं। ये देखिए, शादी की हर रस्म के लिए अलग अलग कपड़े खरीदे हैं मैंने। तो शादी में तो जाना ही है हम दोनों को।
तो फिर खेत खेत को कौन देखेगा?
माँ जी है ना, वो रखवाली कर लेंगी खेत की।
माँ, लेकिन वो कैसे? वो सारा दिन खेत पर करेंगी क्या?
वही जो यहाँ घर पर करती हैं, खेत के कोने में जो एक छप्पर है वही सारा इंतजाम कर देंगे। उनकी माता रानी की मूर्ति भी ले जाकर रख देंगे वहीं पर। वैसे भी माँ जी के नवरात्रि के व्रत चल रहे हैं तो उनके खाने पीने की चिंता तो है नहीं। जैसे यहाँ रहने वाली थी वैसे ही वहां रह लेंगी, साथ में खेत की रखवाली भी हो जाएगी।
लेकिन क्या क्या ये ठीक रहेगा?
बिल्कुल ठीक रहेगा जी। अब तुम ज्यादा मत सोचो, हमें कल ही निकलना है, तो ऐसा करो आज शाम को ही माँ जी को जाकर वहां छोड़ाओ। भोला एक बार भी मंगला से उसकी मर्जी पूछता तक नहीं और उसे उसके सामान के साथ खेत में छोड़ आता है।
अच्छा माँ, चलता हूं, तुम आराम से रहना और हम एक हफ्ते में लौट आएंगे, ठीक है?
हाँ बेटा, तू मेरी चिंता मत कर, जा आराम से जाना और बहू का भी ख्याल रखना। मंगला जानती थी कि अब उसे अपनी आगे की जिंदगी उसी छप्पर के नीचे बितानी थी, क्योंकि वो मीना के लिए सिर्फ एक बोझ थी जिसे उसने खेत की रखवाली के बहाने उतार दिया था। इस सब के बाद भी मंगला दुखी नहीं थी, क्योंकि उसकी माता रानी तो अब भी उसके साथ ही थी। शेरा, कितने दिन हो गए धरती पर विचरण किए हुए, चलो आज चलते हैं। माँ दुर्गा की बात मानकर उनका शेर अपना रूप बदलकर एक बालक का रूप धारण कर लेता है और माँ दुर्गा स्वयं उसकी माता का स्वरूप लेकर धरती पर आती हैं। वो शेरा के साथ मंगला के गांव में ही आती हैं। चलते चलते वे दोनों भोला के खेत के पास रुकते हैं, जहां मंगला अपने छप्पर के नीचे माँ दुर्गा की भक्ति में लीन थी।
माते, ये ये तो मंगला है। इतनी तेज धूप में ये यहां क्या कर रही है?
हाँ शेरा, ये मंगला ही है। इसे इसके बेटे बहू ने यहाँ बेसहारा छोड़ दिया है।
ओह, ये तो बिल्कुल अच्छा नहीं किया उन्होंने। माते, अब तो आपको इसकी मदद करनी ही चाहिए।
माँ दुर्गा मुस्कुराकर शेरा की तरफ देखती हैं और फिर उसे अपने साथ चलने का इशारा करती हैं। वे दोनों सीधे मंगला के पास पहुंचते हैं। फिर माँ दुर्गा मंगला से कहती हैं, माता जी प्रणाम, मेरा नाम दुर्गा है और ये मेरा बेटा है। इसे बहुत भूख लगी है। हमारा घर यहाँ से काफी दूर है, पहुंचते पहुंचते शाम हो जाएगी। अगर आपकी आज्ञा हो तो क्या हम आपके खेत से कुछ चने ले सकते हैं? बस मेरे बच्चे का पेट भर जाए, इतने ही लेंगे, आपकी बड़ी कृपा होगी।
नहीं, तुम नहीं ले सकते।
क्या कहा? हम नहीं ले सकते। लेकिन लेकिन मुझे बहुत भूख लगी है, बस थोड़े से दे दीजिए ना।
बेटा, कच्चे चने ले भी लोगे तो भला उन्हें खाओगे कैसे? तुम दोनों यहीं रुको, मैं खुद जाकर चने लाती हूँ और फिर अपने चूल्हे पर उन्हें भुनकर तुम्हें देती हूँ। फिर देखना क्या स्वाद आता है। मंगला उन दोनों को वहीं बिठाकर खुद चने लेने के लिए खेत में चली जाती है और अपनी झोली में ढेर सारे चने लेकर वापस लौटती है। आप रहने दीजिए, अब इन्हें भुनिए मत, मेरा बेटा ऐसे ही खा लेगा। कमाल करती हो बेटी, ऐसे कैसे खा लेगा कच्चे चने? मैंने कहा ना तुम बस कुछ देर रुको। बेटी, मुझ बुढ़िया के पास और तो कुछ है नहीं, बस जो कर सकती हूँ वो तो करने दो, मुझे अच्छा लगेगा। वैसे भी माता रानी के नवरात्रे चल रहे हैं और पता नहीं मैं कंजक पूजन कर भी पाऊंगी या नहीं। इस प्यारे से बच्चे और तुम्हें चने खिलाकर ही संतोष लेने दो मुझे। इसके बाद मंगला बड़े ही प्यार से अपने चूल्हे पर उन चनों को खूब अच्छे से भुनती है और फिर माँ दुर्गा और शेरा को खिलाती है। इसके बाद, धन्यवाद माता जी, आपके चनों का स्वाद मैं कभी नहीं भूलूंगी। इसके साथ ही माँ दुर्गा शेरा के साथ वहां से जाने लगती हैं। तभी शेरा उनसे कहता है,
माता, मैं जानता हूं कि ये सब मंगला की एक परीक्षा थी और जहां तक मैं समझता हूं मंगला इस परीक्षा में खरी भी उतरी है, तो क्या उसे कोई इनाम नहीं मिलना चाहिए?
माँ दुर्गा एक बार फिर शेरा की तरफ देखकर मुस्कुराती हैं और फिर वो मंगला की तरफ अपना हाथ उठाती हैं। उनके आशीर्वाद से निकले प्रकाश से मंगला पूरी की पूरी सोने की बन जाती है। हालांकि वो एक मूर्ति नहीं थी, लेकिन अब सोने की एक चलती फिरती इंसान थी। और सबसे खास बात तो ये थी कि खुद मंगला को इस बात का एहसास नहीं था। इसके बाद मंगला को जिस किसी ने भी देखा वो अचंभे में पड़ गया। अब तो सारा गांव ही मंगला को अपने साथ रखने को तैयार था, यहां तक कि मीना भी। माँ जी, चलिए घर चलिए हमारे साथ, अब आपको यहाँ रहने की कोई जरूरत नहीं, मैं <laughs> मैं आपकी खूब सेवा करूंगी। नहीं बहू, तुम्हें परेशान होने की जरूरत नहीं है, अब तो पूरा गांव मुझे रखने को तैयार है। अरे ऐसे कैसे, आप किसी के भी साथ चली जाएंगी? माँ जी, हम आपके सगे हैं, हमसे ज्यादा प्यार आपको कौन करेगा भला? और वैसे भी माँ जी, सबको आपसे बस सोना चाहिए, आपकी तो यहाँ किसी को नहीं पड़ी। हम्म। हाँ बहू, तुम्हारी ये बात तो बिल्कुल सच है, इसीलिए मैंने तय किया है कि मैं किसी के साथ नहीं जाऊंगी।
अपनी माता रानी के साथ यहीं रहूंगी हमेशा। नहीं माँ जी, मैंने कहा ना, आप मेरे साथ चलिए, अपने घर चलिए। हम आपके लिए माता रानी का बहुत बड़ा मंदिर बनवा कर देंगे। आप सारा दिन माता रानी की पूजा करना और और अब से हर नवरात्रि हम माता रानी के नाम से जागरण भी करवाएंगे। <laughs> नहीं बहू, अब इस सब की जरूरत नहीं है। इतना कहकर मंगला माता रानी के चरणों में अपना सिर रखती है और अगले ही क्षण वो अपने प्राण त्याग देती है। ऐसा लग रहा था मानो उसने माता रानी के चरणों में ही मोक्ष को प्राप्त कर लिया था। मंगला को जो चाहिए था वो उसे मिल गया था, लेकिन मीना को नहीं, क्योंकि ना तो अब मंगला सोने की थी और ना ही मीना के किसी काम की।
Please subscribe this channel. Please subscribe this channel.